Hello and welcome back to my channel guys. तो दोस्तों आज के इस बड़े मुकाबले में northeast united fc उतरी थी Jamshedpur fc के खिलाफ अपने home ground Indira Gandhi athletic stadium में। रात आठ बजे से ये मैच शुरू होने वाला था और northeast united fc के मेन प्लेयर नेस्टर अल्बियाक आज के इस मैच में हिस्सा नहीं ले पा रहे थे, कुछ फिटनेस इशू था इनको और फाल्गुनी सिंह को भी जुआन पेद्रो बेनाली ने बेंच कर रखा था। तो दोस्तों मैच शुरू होता है बिल्कुल ही नई प्लेइंग इलेवन से जो ये सीज़न देखने को मिला है isl सीज़न टेन में जुआन पेद्रो बेनाली के तरफ से। इब्सन मेलो शुरू करते हुए नजर आ रहे थे हम सभी को और मैं ये प्लेइंग इलेवन देखकर थोड़ा सा चिंतित ज़रूर था क्योंकि नेस्टर अल्बियाक का होना आज के इस मैच में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था क्योंकि Jamshedpur fc डिफेंसिवली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी और वैसा ही परफॉर्मेंस देखने को मिला northeast united fc की तरफ से, बिल्कुल ही हताशा भरा परफॉर्मेंस देखने को मिला और कॉम्पैक्ट डिफेंस कर रही थी Jamshedpur fc और काउंटर्स पे Jamshedpur fc पेनल्टी जीतती है। डैनियल चीमा चिकू वो पेनल्टी को लेते भी हैं लेकिन मिर्शाद मिचू का शानदार सेव आता है, लेकिन रीबाउंड बॉल पर फिर से किक करके स्कोर कर देते हैं डैनियल चीमा चीकू और इसी हताशे भरे परफॉर्मेंस को देखते हुए फर्स्ट हाफ का खेल खत्म होता है। एक शून्य से northeast united fc पिछड़ रही थी, लेकिन दोस्तों ये होप था कि northeast united fc second half में वापसी करेगी और एग्रेसिव शुरुआत करती है जुआन पेद्रो बेनाली की टीम northeast united fc और लास्ट के नब्बे मिनट के बाद जो एडिशनल टाइम का मैच चल रहा था वहां पर मिचेल जुबैको स्कोर करते हैं, इब्सन मेलो की तरफ से वो अटैक क्रिएट होता है और उसके बाद फिर से एक शानदार एग्रेसिव फुटबॉल देखने को मिलता है और northeast united fc पेनल्टी जीतने में कामयाब होती है और वो पेनल्टी को बिना किसी भूल के स्कोर कर देते हैं इब्सन मेलो। तो दोस्तों फर्स्ट हाफ में इब्सन मेलो बिल्कुल ही ऑफ कलर लग रहे थे, लेकिन सेकंड हाफ में इब्सन मेलो शानदार परफॉर्मेंस करते हुए नजर आ रहे थे। तो सेकंड हाफ में पूरे ही northeast united fc के तरफ से अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है और दो एक से northeast united fc जीतने में कामयाब हुई है Jamshedpur fc के खिलाफ। तो दोस्तों आप सभी का क्या ओपिनियन है इस मैच को लेकर, आप अपना ओपिनियन जरूर कमेंट सेक्शन पर बताना। तो चलो दोस्तों फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो। तो चलो दोस्तों अब मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।